में कह रहा है कि इफ़ अल्फ़ा का वैल्यू यहाँ दिया है, बीटा का वैल्यू दिया है तो अल्फ़ा माइनस बीटा का वैल्यू क्या होगा? तो चलिए अल्फ़ा और बीटा का वैल्यू यहाँ पर रख के सिंप्लीफाई करते हैं। Tan inverse root three x by में टू वाई माइनस एक्स और यहाँ minus tan inverse two x minus y by में रूट थ्री वाई, ठीक है? सर यहाँ tan inverse x minus tan inverse y का फॉर्मूला लगाते हैं। टेन इनवर्स क्या हो जाएगा? Root three x by two y minus x minus का टू एक्स माइनस वाई बटा में रूट थ्री वाई, ठीक है? और बाई में वन प्लस रूट थ्री या बाई में टू वाई माइनस एक्स और इंटू में two x minus y by में रूट थ्री वाई, यही ना हो जाएगा tan inverse x minus y बटा में वन प्लस एक्स वाई। चलिए हम लोग इसे सॉल्व करते हैं। टेन इनवर्स ऊपर हम लोग एलसीएम ले लें तो एलसीएम हो जाएगा आपका रूट थ्री वाई इंटू में टू वाई माइनस एक्स, ठीक है? इसमें से डिवाइड करेंगे रूट थ्री वाई बचेगा, ये रूट थ्री वाई ऊपर जाके इंटू करेगा तो थ्री एक्स वाई हो जाएगा माइनस, इसमें से डिवाइड करेंगे ये कट जाएगा, ये जाके ऊपर मल्टीप्लाई करेगा तो two x minus y into में टू वाई माइनस एक्स, यही ना होगा। नीचे भी हम लोग एलसीएम ले लेते हैं। ऐसे तो नीचे आपको कटने के लिए दिख रहा है कि ये रूट थ्री से रूट थ्री काट सकते हैं, लेकिन काटेंगे नहीं, हम लोग पूरा का पूरा इसको लिख देंगे रूट थ्री वाई इंटू में टू वाई माइनस एक्स, इससे इसलिए ताकि ये कट सके। चलिए यहाँ नीचे वन है, इसमें डिवाइड करेंगे ये यही आएगा, ये जाके ऊपर वन में मल्टीप्लाई करेगा तो रूट थ्री वाई इंटू में टू वाई माइनस एक्स और plus root three x into में टू एक्स माइनस वाई, ठीक है? ये देखिए ये कट जाएगा यहाँ से, ऊपर देखिए tan inverse three x y minus, यहाँ मैं मल्टीप्लाई करता हूँ तो टू टू जा फोर एक्स वाई माइनस का माइनस का टू एक्स स्क्वायर माइनस का टू वाई स्क्वायर और प्लस का एक्स वाई, यही ना हो जाएगा आपका, ठीक है? चलिए और यहाँ बाई में देखिए यहाँ हो जाएगा आपका two root three y square minus का root three x y plus का two root three x square और यहाँ पर आपका माइनस का रूट थ्री एक्स वाई, ठीक है, रूट थ्री एक्स वाई। चलिए अब आगे देखते हैं। टेन इनवर्स, यहाँ देखो हम लोग यहाँ साइन ऊपर चेंज करेंगे तो थ्री एक्स वाई माइनस का फोर एक्स वाई प्लस का टू एक्स स्क्वायर प्लस का टू वाई स्क्वायर माइनस का एक्स वाई और बाई में आपका देखिए यहाँ पर आपका लाइन से सजा लेता हूँ two root three x square, ये दोनों माइनस का ऐड हो जाएगा तो माइनस का two root three x y, ठीक है, और ये प्लस का two root three y square यहाँ लास्ट में आ जाएगा। अब ऊपर देखिए, ऊपर आप देखोगे यहाँ पर Tan inverse two x square को पहले लिखते हैं, माइनस, यहाँ देखो ये दोनों माइनस का फाइव एक्स वाई और यहाँ प्लस का थ्री एक्स वाई है तो माइनस का टू एक्स वाई हो जाएगा और प्लस का टू वाई स्क्वायर। और नीचे देखिए, नीचे से हम लोग सिर्फ कॉमन कर लेते हैं रूट थ्री को, तो यहाँ पे टू एक्स स्क्वायर माइनस का टू माइनस का टू एक्स वाई और प्लस का टू वाई स्क्वायर हो जाएगा, ये पूरा पूरा कट जाएगा, ऊपर one, tan inverse one by root three बचा, तो वन बाई रूट थ्री यानी ये पाई बाई सिक्स का वैल्यू हो जाएगा। ऑप्शन में देखिए पाई बाई सिक्स कौन सा है, ए नंबर इसका आंसर हो जाएगा। समझ गए?